हेलो फ्रेंड्स, chapter 8 से example 15 करेंगे। ये एग्जाम्पल आपका depreciation से रिलेटेड है। पहले मैं बता देता हूं कि depreciation क्या होता है। depreciation होता है किसी भी ऑब्जेक्ट या किसी भी चीज़ की वैल्यू के अंदर उसकी जो घटत होती है ना, जो घटता है टाइम के साथ में, उसे हम depreciation बोलते हैं। जैसे आपने सुना होगा कि गाड़ी ली, लेट सपोज कि कोई गाड़ी ली किसी ने, वो गाड़ी ली 5 लाख रुपए की, शोरूम से निकाली 5 लाख रुपए की गाड़ी है, लेकिन एक साल बाद जब उस गाड़ी को आप बेचोगे तो 5 लाख रुपए की थोड़ी ना बेच पाओगे, उसकी कीमत घट जाती है ना। गाड़ी चलेगी, ये घिसेगी, इसका मॉडल पुराना होगा तो इसकी कीमत घटेगी। तो एक साल बाद ज़्यादा से ज़्यादा ये कितने की बिकेगी, ये 3 लाख रुपए की बिक जाएगी। तो ये जो इसकी कीमत में कटौती हुई है ना, जो 2 लाख रुपए इसके कट गए हैं, इसे ही बोला जाता है depreciation. और depreciation हर चीज़ पे लगता है। कोई भी चीज़ आप लेके आते हो, टाइम के साथ में वो चलती है, घिसती है, वो पुरानी होती है, फिर उसकी कीमत पहले जितनी नहीं रहती, साल दर साल टाइम वाइज टाइम उसकी कीमत घट जाती है। इसे हम depreciation बोलते हैं। इसी तरह का आपका ये क्वेश्चन भी है। क्वेश्चन पढ़ते हैं। A TV was bought at rupees at price of rupees 21,000। एक टीवी खरीदा 21,000 रुपीज का। After 1 year the value of the TV was depreciated by 5%। एक साल बाद उस टीवी की जो कीमत है ना, वो 5% डेप्रिशिएट हो गई है, यानी कि कम हो गई है। अब मैं ब्रैकेट में सारा समझा रखा है आपको, depreciation के बारे में समझा रखा है जो मैंने यहां समझाया है। पढ़ लेते हैं एक बार। Depreciation means reduction of value due to use and age of the item. Depreciation का मतलब होता है किसी चीज की कीमत में कटौती, कीमत का कम होना, रीजन उसके यूज की वजह से या age of the item, age यानी वो पुरानी हो जाती है। Find the value of the TV after 1 year. आपसे क्वेश्चन पूछा है, बताइए एक साल बाद अब उस टीवी की जो कीमत है वो कितनी रह जाएगी। जैसे यहाँ कार वाले केस में एक साल बाद कार की कीमत 5 लाख से सिर्फ 3 लाख रह गई थी, ऐसे आपको टीवी की बतानी है। तो पहले हम टीवी का जो प्रिंसिपल प्राइस है, इनिशियल प्राइस है, वो लिख लेते हैं। प्रिंसिपल प्राइस ऑफ टीवी ये है 21,000 रुपीस का। अब इसके ऊपर लग रहा है depreciation, और depreciation की परसेंटेज दे रखी है यहाँ पे 5%। अब हम depreciation पता करेंगे इसके अंदर। Depreciation ये है फाइव परसेंट, यानी सौ रुपये पे पाँच रुपये कम हो रहे हैं, तो फाइव अपॉन हंड्रेड लिखेंगे हम इसे। ये हमने फाइव परसेंट लिख दिया। अब फाइव परसेंट किसका? टीवी के प्राइस का ही तो लगेगा ना फाइव परसेंट, तो फाइव परसेंट ऑफ यानी कि मल्टीप्लाई ट्वेंटी वन थाउजेंड। ये जो इक्कीस हजार रुपये हैं इनका फाइव परसेंट आप निकालोगे, इतनी कीमत कम हो जाएगी टीवी की। अब इसको हम निकाल लेते हैं, तो एक और दो, एक और दो, एक ज़ीरो से एक ज़ीरो कट गई, एक ज़ीरो से एक ज़ीरो कट गई। यहाँ पे टू हंड्रेड टेन फाइव, तो टू हंड्रेड टेन को फाइव से मल्टीप्लाई कर लेते हैं, फाइव ज़ीरो ज़ार ज़ीरो, फाइव वन ज़ार फाइव, फाइव टू ज़ार टेन, वन थाउजेंड फिफ्टी रुपीज़, इतने रुपए कम हो गए हैं। अब टीवी शुरू में था इक्कीस हजार रुपये का, इतने रुपए एक साल में कम हो गए, तो जितने कम हुए हैं उतने ही हम इसमें से माइनस कर देंगे, वही वैल्यू होगी टीवी की एक साल बाद। तो हमारा आंसर आ जाएगा इसको माइनस करके। लैंग्वेज हम ऐसे लिखेंगे जैसे हमें बुक में दे रखा है, value of TV after one year. तो therefore value of TV after one year, शुरू में थी ट्वेंटी वन थाउजेंड, ये एक हज़ार पचास रुपये कम हो गए, माइनस कर लेते हैं इसको यहाँ रफ में, twenty one thousand minus one thousand fifty, zero से ज़ीरो गया ज़ीरो, यहाँ पे दस बन जाएगा, दस में से पाँच गया पाँच, यहाँ नौ रह जाएगा, नौ में से कुछ नहीं गया नाइन, यहाँ पे वन इसने दे दिया तो यहाँ ज़ीरो बचा, तो ज़ीरो बचेगा तो यहाँ टेन हो जाएगा, टेन में से वन गया तो नाइन, यहाँ टू की जगह वन बचेगा, वन का वन, सब्ट्रैक्शन तो आप कर ही लोगे, उन्नीस हज़ार नौ सौ पचास रुपये, nineteen thousand nine hundred fifty. Last में आप यूनिट ज़रूर लगाओ, ये रुपीज़ में आंसर है, बीच में अगर नहीं भी लगाओगे जहां आप सिंप्लीफाई कर रहे हो कोई दिक्कत नहीं है, लास्ट में आप ज़रूर लगाना। तो अब जो टीवी है ना वो सिर्फ उन्नीस हज़ार नौ सौ पचास रुपये का रहा है। क्वेश्चन खत्म।